हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आज की वीडियो में ज़्यादा कुछ बताने को है नहीं, वैसे तो एसओएल वालों के लिए तो हम बाद में बताएंगे, पहले रेगुलर वाले बच्चे सुन लें, उनका एग्ज़ाम बहुत जल्दी जून में ही है, यानी मैं कह दूं तो सीधा दस दिन बचे हैं। तो स्टूडेंट थोड़ा सा पैनिक हो रहे हैं कि दस दिन में कैसे प्रिपरेशन करें। वैसे तो आप रेगुलर कॉलेज के या एनसी वेब के स्टूडेंट हो तो डेफिनेटली आप पढ़ रहे होगे, पढ़ने के साथ साथ बस मुझे आपको गाइड करना है कि आप थोड़े से स्टेप बाय पढ़ेंगे। तो ये वीडियो होने वाले हैं सर किसके लिए सर, bcom ऑनर्स या हो प्रोग्राम का बच्चा उसके लिए सेमेस्टर फोर के लिए, ठीक है, एनईपी वाले स्टूडेंट के लिए स्पेशली। तो आप ध्यान से देखिएगा क्या क्या चैप्टर्स करना है और क्या क्या इंपॉर्टेंट है, किसमें से थ्योरी के चैप्टर ज्यादा बनेंगे, मैं सब चीजों पे डिस्कस करूंगा, इसके फोकस करिएगा। सबसे पहले स्टडी करने का क्या तरीका है, आपके पास एक तो बुक होना बहुत जरूरी है। अगर आपने बुक नहीं लिया तो आप सोचोगे सर टेन डेज के लिए क्या ले, तो मैं रिकमेंडेशन करूंगा बुक ले लीजिए, आपका वो हाफ रेट में तो बिक ही जाता है। और आपको इसके साथ साथ टेन ईयर लेना बहुत जरूरी है। टेन ईयर किसका लेना है सर, शिवदास का लेना है, शिवदास का। एक तो पढ़ने का पहले मैं बता दूं क्या मटेरियल होना चाहिए। बहुत सारे स्टूडेंट कहते हैं सर टेन ईयर मिलता नहीं शिवदास का, क्योंकि आगे सेमेस्टर फाइव में आएंगे तो सेमेस्टर फाइव की देखिए तैयारी चालू हो चुकी है मेरे पास। इनकम टैक्स की आपकी बुक बननी है और उसके सारे नोट्स असाइनमेंट मैं नए, क्योंकि इनकम टैक्स हर बार चेंज होता है, मैं बनाना तैयार कर चुका हूं मैं, और आपके कॉस्टिंग का भी पूरी की पूरी तैयारी हो चुकी है। तो मैं अगर आपको बताऊं बुक और टेन ईयर का, तो बुक किन से लेना पड़ेगा, टेन ईयर, बाकी तो नियर बाय शॉप से मिल सकते हैं आपको, कहीं भी जाओ। अगर किसी को नहीं मिल पाता, एनसीआर दूर रहता है बच्चा या उसके नियर बाय नहीं मिलता, कॉन्टैक्ट नंबर लिख देता हूं seven zero four seven six three zero. आप इन्हें, गिरीश जी हैं, इन्हें दस से लेके मंडे कांटेक्ट करिएगा, दस से लेके सिक्स ओ क्लॉक तक आप कांटेक्ट कर सकते हैं, इनसे ऑर्डर बुक कर सकते हैं। पूरे दिल्ली के अंदर फ्री कॉस्ट डिलीवरी होता है, वन डे में डिलीवर हो जाता है। ये तो था आपका स्टडी मटेरियल का। अब इसके साथ साथ कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, तो सर कॉस्ट अकाउंट जो है ना, मैं बताऊं, अगर आप अच्छे से पढ़ोगे तो सबसे आसान सब्जेक्ट है, नहीं तो ये सबसे मुश्किल सब्जेक्ट हो जाता है आपके लिए। अगर मैं कॉस्ट अकाउंट में सबसे पहले आपको क्या पढ़ना है सर, सबसे पहले आपका जो चैप्टर नंबर वन बन जाता है दैट इज, वो है कॉस्ट शीट का, कॉस्ट शीट का। लेकिन ये कॉस्ट शीट के नाम से आपको कहीं भी किताब में चैप्टर नहीं मिलेगा। मैंने वीडियो में सारी क्लासेस डाली हुई हैं यूट्यूब पे, आप कर सकते हो कॉस्ट शीट। और इस वाले जिसको हम बोलते हैं जनरल इंट्रोडक्शन, इसके अंदर से प्लस थ्योरी भी आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है और ये चैप्टर तो आपको करना ही करना पड़ेगा। इसमें से आपके दस नंबर तक के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इसके बाद नंबर दो पे कौन सा चैप्टर करना है सर, नंबर दो पे आपको रिकंसिलेशन करना है। रिकंसिलेशन मैंने कई बार बताया, लेकिन काफी सारे बच्चों को ये चैप्टर टफ लग सकता है थोड़ा, तो इसको छोड़ के जो मैं नंबर तीन पे बताऊंगा वो कर लीजिएगा। रिकंसिलेशन, अब रिकंसिलेशन करना है। रिकंसिलेशन के अंदर सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करिएगा, इसमें थ्योरी आपको देखने की जरूरत भी नहीं है, इसमें से थ्योरी के कम चांसेस रहते हैं। सर ये दोनों चैप्टर मिला के टोटल 18 मार्क्स का बनता है हमारा, 18 मार्क्स का आएगा आएगा हमारा इसमें से 18 मार्क्स का वन क्वेश्चन आपका हर एक पाँच क्वेश्चन होता है, उसी तरीके से पेपर डिजाइन होगा। नंबर थ्री पे आपने करना है मटीरियल, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है सर। मटीरियल, मटीरियल में से प्रैक्टिकल भी आना है और थ्योरेटिकल भी आना है, दोनों ही आएगा। और सर इसमें से पूरे 18 नंबर के क्वेश्चंस बनेंगे। सर कितने प्रैक्टिकल आएँगे? दो प्रैक्टिकल आएँगे और दो से तीन थ्योरी बनता है। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से material very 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 important chapter है, जिसको आप ध्यान रखिएगा। मैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट भी लिख देता हूँ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। नंबर थ्री के बाद नंबर फोर पे जो आपको करना है दैट इज करना है कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट। और नंबर पांच पे करना है आपको process account, process account. Sir ये दोनों पूरे प्रैक्टिकल चैप्टर हैं, इन दोनों में से मिला के आपका मान के चलो 19 18 मार्क्स का क्वेश्चंस पूछा जाता है। सर हो सकता है आपके एग्जाम में कॉन्ट्रैक्ट और प्रोसेस के बीच में ऑप्शन आ जाए, और ये भी पॉसिबल है कि आपके एक ही कोई इसमें से चैप्टर पूछा जाए। कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में से बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन पूछा जाता है, लेकिन प्रोसेस का थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। इसमें आपके एग्जाम में डब्ल्यू I P वाला, ऑनर्स में तो स्पेशली मैं कहूँगा कि वर्क इन प्रोग्रेस वाला प्रोसेस आएगा आपका। प्रोग्राम में सिंपल भी आ सकता है, लेकिन ऑनर्स में ये आएगा। तो आप देखेंगे तो हम तीन क्वेश्चंस को लगभग लगभग कवर अप कर चुके हैं। मटीरियल वाले में और में क्वेश्चन किसका आएगा सर? लेबर का आएगा, ध्यान रखिएगा, मैं पहले ही बता दूँ। इसके और में क्या आएगा सर? लेबर का क्वेश्चन आएगा। तो एक तो ये दोनों हो गया, ये बेंच हो गया, ये बांक हो गया, ठीक है। बेंच बेंच जो हमारे एग्जाम का पैटर्न है, एग्जाम जिस तरीके से लिया जाता है। इसके बाद नंबर पांच के बाद नंबर छह पे आपने करना है machine hour rate, machine hour rate. और इसके बाद नंबर सात पे करना है overhead distribution, overhead distribution, overhead distribution. तो मशीन आवर रेट और ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन की अगर हम बात करें तो इन दोनों में से आपका 18 मार्क्स का क्वेश्चन बनता है। तो आप देखें कितने क्वेश्चंस हो चुके हैं आपके एग्जाम के पैटर्न का। एक क्वेश्चन ये हो चुका है, दूसरा क्वेश्चन ये हो चुका है, और तीसरा क्वेश्चन ये हो चुका है, और फोर्थ क्वेश्चन ये हो चुका है। इसके ऑप्शन में थ्योरी आएगा और थ्योरी भी ओवरहेड का ही आने वाला है, ऐसा नहीं कि कोई और आएगा, ओवरहेड का ही थ्योरी आएगा। तो होपफुली आप सारी बातों को समझ रहे होंगे। भाई एक क्वेश्चन बच गया लास्ट, हमारा लास्ट क्वेश्चन को बताएं। इसके बाद नंबर चार के बाद आ, मैंने आ, सात के बाद नंबर आठ पे आपका सर्विस कॉस्ट है।
सर्विस cost. लेकिन आप ध्यान रखिएगा सर्विस cost और मशीन आवर रेट दोनों एक साथ ही करिएगा और उसी में से क्वेश्चन आते हैं। नंबर नाइन पे आपका थ्योरी आता है इंटीग्रेटेड नॉन इंटीग्रेटेड के नाम से, ये थ्योरी का पार्ट होता है, थोड़ा सा थोड़े जनरल एंट्री है। तो ये ये तो हो गया पूरा का पूरा सिलेबस। लेकिन अब आपके मन में जानना है सर अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा तो हमें कौन से चैप्टर को पढ़ना चाहिए, ये बताइए आप मुझे, क्योंकि हमारे लिए मेन इंपॉर्टेंट है। तो आपको एक तो ये चैप्टर करना पड़ेगा। देखिए मैं मार्क कर देता हूं, मैं मार्क कर देता हूं कौन से कौन से चैप्टर आपको कर लेना चाहिए। एक तो ये चैप्टर करना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चैप्टर करना ही करना पड़ेगा, ठीक है। अब रिकंसिलिएशन आप बच्चों को मुश्किल भी लग सकता है, लेकिन मैं कहूंगा कि कर लो तो बेटर है। इसके बाद मटेरियल नहीं छोड़ना, जो चैप्टर आपको किसी हाल में नहीं छोड़ना, मैं वो बता रहा हूं। आप कॉन्ट्रैक्ट को नहीं छोड़ सकते, आप मशीन आवर को नहीं छोड़ सकते, आप सर्विस cost को नहीं छोड़ सकते। इनमें से क्वेश्चंस हंड्रेड परसेंट पक्का श्योर श्योर आता ही आता है, तो इन चैप्टर को आपको नहीं छोड़ना एग्जाम से पहले, ठीक है। एक छोटा सा चैप्टर एबीसी है, एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग, उसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बना के डाल दूंगा, अभी मैंने नहीं कराया है। तो वो भी आपका थ्योरेटिकल पार्ट है, एक आध क्वेश्चन, क्योंकि आपके एग्जाम में पैटर्न के हिसाब से ऑप्शन में मिल जाता है वो। तो अभी तो आपका मेन एजेंडा है कि दस दिन बाद आपके एग्जाम है, तो दस दिन में हम किस तरीके से फोकस करें, कौन से चैप्टर को करें। तो प्लानिंग में जिस पे मैंने व्हाइट मार्कर लगाया, इसको तो बिल्कुल नहीं छोड़ना है भाई, इसको करने के बाद फिर बाकी करना है। सर कितने कितने टाइम का हो जाएगा ये चैप्टर, कितने कितने समय लगेंगे, तो मैं सिंपली बताऊं तो हमने जो COURSE को डिजाइन किया हुआ है वो थर्टी आवर के अप्रॉक्स में COURSE पूरा डिजाइन कर दिया हमने, यानी तीस घंटे में पूरा का पूरा क्वेश्चन डिजाइन कर दिया, तीस घंटे में पूरा का पूरा पढ़ा दिया जाएगा। अगर मैं सिंपली बताऊं तो सब कुछ थर्टी आवर में हमने कोशिश करा है कि खत्म कराया जाए। दस दिन है, तीन घंटे डेली पढ़ते हो, लेकिन डेडिकेटेड से पढ़ना है तो आपका अच्छे से खत्म हो सकता है। अगर आप डेढ़ घंटे भी डेली पढ़ते हो दस दिन में, डेढ़ से दो घंटे, दो घंटे तो देखो देना पड़ेगा, उसके बिना तो हो ही नहीं सकता आपका, मैं बताऊं तो। आप इस बात का ध्यान रखिएगा, लास्ट है, क्योंकि आपका जो सेमेस्टर सिक्स है फिर उसमें पेपर देना पड़ेगा, वो बहुत ज्यादा हेक्टिंग हो जाएगा आपके लिए। तो दो घंटे डेली दोगे तो डेफिनेटली यकीन मानो आप बड़े आसान से पास हो सकते हो। और आपको क्या चाहिए, आपको दो चीजों का जो मुझे फील होता है, जो बच्चे से मैं डिस्कस करता हूं इतने सारे स्टूडेंट से, तो उनका मुझे एक या दो बातें ज्यादा से ज्यादा समझ में आता है कि बच्चे बोलते हैं कि सर हमें ना थोड़ा सा गाइडेंस चाहिए, थोड़ा सा गाइडेंस चाहिए, प्लस हमें प्रॉब्लम आती है कि हमारे डाउट सॉल्व नहीं होते। अगर डाउट सॉल्व हो जाए और अगर आप गाइड कर दो तो ये जो दस दिन में आप बोल रहे हो ना सिलेबस को खत्म करना, हमारे अंदर इतनी कैपेसिटी है कि हम आठ दिन में भी खत्म कर सकते हैं, बच्चों का ये मानना है। तो मैंने कहा कि यूट्यूब पे तो देखो मैं क्लासेस डाल रहा हूँ, वो मैं आपको वीडियो भी बता रहा हूँ कैसे पढ़ना है, उस पर पढ़िए। लेकिन फिर भी बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने कुछ भी पढ़ना स्टार्ट नहीं किया या सीए के एग्जाम दे रहे हो, क्योंकि डेट क्लैश भी हुए हैं, कुछ अभी चल भी रहे थे उसमें नहीं दे पाए। तो मैं उन सभी स्टूडेंट को कहना चाहूंगा कि आपको मैं सजेस्ट करूंगा, देखो मैं ये नहीं कह रहा कि आप COURSE ज्वाइन करो, मैं सजेस्ट कर रहा हूं अल्टरनेटिव आपके पास। वैसे तो यूट्यूब के ऊपर मैं हमेशा वीडियो डालता हूँ और डाल ही रहा हूँ यूट्यूब के ऊपर, ऐसा नहीं है कि नहीं डलेगा। मैं आपको COURSE के लिए सजेस्ट करूँगा, COURSE बेचूँगा नहीं, मैं सजेस्ट करूँगा कि आप COURSE को बाय कर लेंगे, वहाँ क्या बेनिफिट मिलेगा, वहाँ पे आपको सिस्टमेटिक सारी चीजें वीडियो मिल जाएँगी। जैसे कि मैं अगर आपको COURSE भी दिखा दूँ, जैसे चैनल तो आपने यूट्यूब पे वीडियो डल रही है तो डेफिनेटली आपने देखा होगा, तो मैं आपको अगर COURSE दिखा दूँ, भैया COURSE कहाँ है, किस तरीके से हमने डिजाइन किया है सारा, क्योंकि बहुत मेहनत लगी है इसके अंदर। बिल्कुल 203 वीडियो है, आपको लगेगा वीडियो हमने हर एक छोटी छोटी चीजों का ध्यान रखा है, छोटे छोटे पार्ट्स में मैंने डिवाइड किए हैं, लाइव क्लासेस भी हैं, लेटेस्ट क्लासेस आपको 24 में बताएँ तो इसके अंदर आपको सारी की सारी स्टार लगा दिए गए। इवन तो देख रहे होगे आ, अभी से ही स्टार आपको विजुअल होगा, ये स्टार लगा दिए कि आपके अगर 20 क्लासेस हैं तो इसमें से कौन सी क्लासेस आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे आपके देखिए इस पे स्टार लगा हुआ है, थ्योरी भी सारा कंटेंट, यानी सारा का सारा चैप्टर, अगर किसी के अंदर 10 चैप्टर 10 वीडियोस हैं तो 10 वीडियो में से कम से कम वीडियो पे स्टार लगे हुए हैं, जिसमें आप बहुत ही बेहतरीन तरीके से कर सकते हो। प्लस आप सभी को इसके अंदर डाउट के नंबर दे दिए जाते हैं, पर्सनली डाउट पूछ सकते हो। आपको 3 टाइप के यहाँ पे नंबर प्रोवाइडेड होते हैं, आप देखोगे जब COURSE लोगे यहाँ पे तो सिक्योरिटी रीजन है, यहाँ आपको डाउट का नंबर दिख जाता है और सारी चीजें आपको यहाँ पे मिल जाती है। 3 टाइप से आपको चीजें यहाँ पे सॉल्व करने को मिलेगा। नंबर 1, आपको एक तो डाउट, अगर जिसको डाउट नहीं आता, बहुत सारे बच्चे होते हैं जो कि माइंड उनका बड़ा शार्प होता है तो उनको जरूरत नहीं है COURSE लेने का, वो यूट्यूब पे पढ़ लें, बड़े अच्छे से मार्क्स भी आ जाएँगे उनके, पूरा का पूरा कवर भी कर सकते हैं। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको थोड़ी समझने में दिक्कत होती है, अब बच्चा ये कैसे जज कर पाए कि मुझे समझने में दिक्कत हो रही है, तो अगर आप कोई चीज करते हो और उसको अगर आप भूल जाते हो तो आप समझ सकते हो कि थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, हमें गाइडेंस की जरूरत है। आप एक बार में चीजों को पढ़ते हो और बहुत अच्छे से याद रहता है तो आप बहुत अच्छे से तैयारी कर रहे हो। तो एक तो ये डाउट का, और आपको पीडीएफ के नोट्स वगैरह और सारी चीजें आपको हेल्प कर दी जाती है ओवर द, हमने पूरी की पूरी आपके लिए डेडिकेटेड। अगर वीडियो रिलेटेड कोई क्वेरी आ जाती है कोई वीडियो के से, तो आप वैसे मोबाइल फ़ोन है, लैपटॉप है, आईफोन, हर जगह इसे प्ले कर सकते हो, आप उनसे आस्क कर सकते हो। अगर कोई नहीं सुनता तो कंप्लेंट नंबर भी है, वहां पे भी पूछ सकते हो। डाउट के लिए स्पेशली टीम बिठाए कि इस बार बच्चों के डाउट ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व हो पाए। तो होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। ये तो मैंने करा अ पार्ट ऑफ द कि आप ऐसे कर सकते हो। मेजर मेरा पार्ट बताना था कि ये ये चैप्टर आप बिल्कुल करके जाइएगा, मत छोड़िएगा, और आपके पास स्टडी मटेरियल ये होना चाहिए और आप इसको फॉलो जरूर करें, डेफिनेटली अच्छे मार्क्स आएँगे। एक गलती बस मेरी एक आपसे रिक्वेस्ट है कि एक काम मत करिएगा कि आप ना पीडीएफ मत लीजिएगा, बस पीडीएफ के भरोसे आप मत पढ़िएगा। मैं पहले बता दूँ, पीडीएफ मत लीजिएगा, पीडीएफ लेने में बड़ी दिक्कत आती है।
तो उस केस के अंदर बच्चों के मार्क्स कम हो जाते हैं। तो होपफुली आप समझेंगे, आपने कॉलेज में इतनी सारी फीस दे दी, इतनी सारी मेहनत कर रहे हो और एक एग्जाम अगर रह जाता है तो वो एक अच्छी बात नहीं है मेरे हिसाब से। कोई भी कोर्स जिसको ज्वाइन करना है थ्री डबल नाइन का, वैसे तो सिक्स फोर नाइन का कोर्स है, लेकिन लास्ट टाइम बचा है थ्री डबल नाइन से कम का कोर्स हमारे पास ऑप्शन ही नहीं है कि हम बच्चों को सर्वर कॉस्ट इतने होते हैं दे पाए। थ्री डबल नाइन का ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक, नंबर सब कुछ गिवन है, सीधा फोन करके आप पूछ सकते हैं सर ऐसे ऐसी बातें बताई गई थी तो वो कैसे मिलेगा, वो सारी डिटेल दे देंगे। होपफुली आपको स्टडी प्लान समझ में आएगा। दस दिन में करना है आपको, कैसे करना है, दो घंटे से तीन घंटे आपको बैठना है और आपको ये जो जितने चैप्टर बताएं एक चैप्टर को करने में कम से कम आपको चार से पांच घंटे लग सकते हैं। पहले क्या करना है, आपको वीडियो देखना है, वीडियो देखने के बाद आपको टेन ईयर से सीधा क्वेश्चन प्रैक्टिस करने या बुक से क्वेश्चन प्रैक्टिस करने, तरीका यही हो सकता है। तो होपफुली आप सब बातें समझ रहे होंगे। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। आप यूट्यूब पे बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है। इस तरीके की अगर आपको गाइडेंस चाहिए आने वाले सेमेस्टर के अंदर सबसे बड़ा और सबसे मेन सब्जेक्ट इनकम टैक्स मैं लेके आ रहा हूं आपके लिए, और इनकम टैक्स के अंदर वो नोट्स बनाए जा रहे हैं जो आपने अभी तक सोचा भी नहीं होगा कि किस तरीके से पढ़ाए जा सकते हैं। थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम।